हेलो नमस्कार दोस्तों, 24 सितंबर 1932 को ब्रिटेन के तत्कालिक पीएम रैमजे मैकडोनाल्ड द्वारा एक भारत के लिए Communal Award यानी कि सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा की गई। यह घोषणा महत्वपूर्ण इसलिए थी क्योंकि यह Dalit विशेष के लिए विशेष प्रावधान करती थी। इस पे पूरे भारत में बहुत विवाद हुआ। कांग्रेस के एक एक लीडर, स्वयं सरदार वल्लभ भाई पटेल, Mahatma Gandhi जी, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, जितने भी हिंदू धार्मिक संगठन थे वो और जितने हिंदू राष्ट्रवादी थे, सबने इसका विरोध किया, सभी ने, सिवाय बाबा साहेब अंबेडकर के, क्योंकि ये बाबा साहेब अंबेडकर के वर्षों के तपस्या और परिश्रम का फल था। ये इस Communal Award में जो तीन बातें शामिल थीं, ये तीन बातें दलितों की हमेशा के लिए स्थिति को बदल सकती थी, दलितों को उनकी दासता से मुक्त कर सकती थी जो वो सदियों से सहते हुए आए थे, जो अस्पृश्यता का शिकार होते आए थे। लेकिन Poona pact ने डॉक्टर अंबेडकर की सारी मेहनत पे और इस Communal Award में दलितों के लिए किए गए प्रावधान पे पूरा पानी फेर दिया। तो वीडियो में बने रहिए, उम्मीद करते हैं कि आपको कुछ नया जानने को मिलेगा, कुछ इंटरेस्टिंग जानने में को मिलेगा अपने इतिहास के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दलितों की स्थिति के बारे में। आपको पता होगा कि वर्षों से, सदियों से Dalit भारत में शोषित रहे हैं। हिंदू होने के बावजूद उन्हें हिंदू होने का कभी गर्व नहीं हुआ, क्योंकि उन्हें सबसे समाज के निचले पायदान पे रखा गया, उन्हें अछूत माना गया, उन पे बहुत सारी नाकामियां लाद दी गई। तुम पढ़ाई नहीं कर सकते, जाति के आधार पे तुम किसी सेवा में नहीं आ सकते, मंदिर प्रवेश नहीं कर सकते, सार्वजनिक कुएं से पानी नहीं भर सकते। महात्मा बुद्ध, स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण परमहंस, राजा राम मोहन राय जैसे अनेकों महात्मा और महान व्यक्ति आए दलितों की स्थिति में सुधार करने के लिए। आए भी और चले भी गए, लेकिन अछूत हमेशा अछूत ही रहे। और इस बात को डॉक्टर अंबेडकर बहुत अच्छे से समझते थे। डॉक्टर अंबेडकर को पता था कि जब तक Dalit हिंदू धर्म में रहेंगे, इनको सम्मान से जीने का कभी अधिकार प्राप्त नहीं हो सकता है। इसीलिए डॉक्टर अंबेडकर साइमन कमीशन जो 1928 में आया था, जिस साइमन कमीशन का पूरे भारत ने विरोध किया, उस साइमन कमीशन के पास जा करके और अपनी मांग रखते हैं दलितों के उत्थान के लिए। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो ब्रिटेन में आयोजित किए गए थे ब्रिटेन सरकार द्वारा, जहां भारतीय कांग्रेस नहीं गई, लेकिन डॉक्टर अंबेडकर वहां पे गए दलितों के अधिकार की मांग के लिए। डॉक्टर अंबेडकर जाकर अंग्रेजी सरकार को ये समझाए कि Dalit हिंदू नहीं हैं, उन्हें हिंदू धर्म में किसी भी तरीके का सम्मान से जीने का अधिकार नहीं है, उनके साथ भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है। डॉक्टर अंबेडकर तीन मांग रखते हैं कि दलितों को हिंदुओं से पृथक किया जाए और एक स्वतंत्र अल्पसंख्यक का दर्जा दिया जाए। दूसरा मांग रखते हैं कि इनके लिए एक अलग निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था किया जाए और सार्वजनिक जो नौकरियां हैं उनमें इनको प्रतिनिधि जो है वो आरक्षित किया जाए। अंग्रेजी सरकार इनकी बात को मान लेती है और अगस्त 1932 में रैमजे मैकडोनाल्ड द्वारा एक घोषणा की जाती है। इसको Communal Award या फिर सांप्रदायिक निर्णय के रूप में जाना जाता है।
इस घोषणा में अंबेडकर की तीनों बात स्वीकार कर ली गई थी, यानी कि दलितों को हिंदू धर्म से पृथक कर एक स्वतंत्र अल्पसंख्यक का दर्जा देने की बात की गई थी। इनके लिए एक अलग निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था की गई थी। अलग निर्वाचन क्षेत्र का मतलब ये है कि वहाँ पे केवल दलित ही चुनाव लड़ेंगे और दलित ही वोट देंगे, दलितों की ही सरकार होगी, किसी और कम्युनिटी, किसी और जाति की नहीं। यानी कि दलितों की सरकार और दलितों के लिए सरकार होगी, दलितों का अपना एक स्वतंत्र नेतृत्व खड़ा होगा। इस Communal Award का भारत में बहुत तेज़ी से विरोध होता है। जितने भी हिंदूवादी नेता थे, राष्ट्रवादी नेता थे, स्वयं गांधी जी इसका तीव्र विरोध करते हैं। गांधी जी कहते हैं कि एक Communal Award जो जारी किया गया है ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा, ये भारत की एकता और अखंडता पे बहुत बड़ा कुठाराघात है। गांधी जी कहते थे कि ये दलितों को हमेशा के लिए दलित बनाए रखने की चाल है ब्रिटिश गवर्नमेंट की, क्योंकि गांधी जी को लगता था कि दलितों को उनके अधिकार हिंदू धर्म के सवर्णों द्वारा ही देना है और वो इस व्यवस्था से और ज़्यादा हिंदू धर्म से दलित दूर हो जाएंगे, जिसकी वजह से ये खाई हमेशा के हमेशा पटी रह जाएगी सवर्णों और दलितों के बीच, यानी कि कभी उन्हें अस्पृश्यता से आज़ादी नहीं मिलेगी। ये गांधी जी का मानना था। उस समय गांधी जी पुणे के यरवदा जेल में थे, सविनय अवज्ञा आंदोलन के जुर्म में। वो डॉक्टर अंबेडकर से मिलना चाहते थे, लेकिन डॉक्टर अंबेडकर किसी भी तरीके से गांधी जी से नहीं मिलना चाहते थे, क्योंकि उनको पता था कि यदि हम गांधी जी से मिलते हैं तो गांधी जी जो हमको Communal Award में अधिकार दिए गए हैं ये वापस लेने की बात करेंगे। तब Mahatma Gandhi डॉक्टर अंबेडकर पे प्रेशर बनाने के लिए पुणे के यरवदा जेल में आमरण अनशन पे बैठे जाते हैं। आमरण अनशन की मतलब कि जब तक वो मर न जाए तब तक अनशन करेंगे। चारों तरफ से डॉक्टर अंबेडकर पे प्रेशर आने लगता है। जितने भी प्रेस ब्यूरोज पत्रिकाएं थी डॉक्टर अंबेडकर के विरुद्ध में लेख लिखने लगते हैं। चारों तरफ डॉक्टर अंबेडकर के विरुद्ध में सवर्ण जाति के लोग आंदोलन करने लगते हैं। कई बार डॉक्टर अंबेडकर के घरों पे हमला किया जाता है। कांग्रेस के बड़े-बड़े लीडर डॉक्टर अंबेडकर से जा करके गांधी जी से बात करने का विनती करते हैं। स्वयं कस्तूरबा गांधी जाती हैं डॉक्टर अंबेडकर के पास ये रिक्वेस्ट करने कि आप गांधी जी से बात कीजिए। बहुत ज़्यादा प्रेशर बनता है और इसमें डॉक्टर अंबेडकर को यरवदा जेल में जा कर के मिलना पड़ता है गांधी जी से। वहाँ गांधी जी तीन मांग रखते हैं अंबेडकर के सामने। पहला ये कि जो पृथक निर्वाचन प्रणाली की बात की गई है दलितों के लिए, उसे ख़त्म करके संयुक्त निर्वाचन प्रणाली लाया जाए। संयुक्त मतलब कि वहाँ पे कोई भी चुनाव लड़ सके और सभी कम्युनिटी के लोग वोट देंगे। गांधी जी की दूसरी मांग ये थी कि अलग जो पृथक अल्पसंख्यक का दर्जा दलितों को देना है हिंदू धर्म से हटा के, इसे भी समाप्त किया जाए। और गांधी जी ने इसके एवज में एक वादा किया कि हम हरिजनों के उत्थान के लिए, अस्पृश्यता के अंत के लिए, छुआछूत के अंत के लिए हम एक आंदोलन करेंगे, राष्ट्रव्यापी आंदोलन। गांधी जी की इन तीनों बातों को अंबेडकर जो है वो मानने को, प्रेशर में आकर के मानने को तैयार हो जाते हैं मजबूरी बस। लेकिन वो एक और शर्त रखते हैं गांधी जी के पास कि सभी प्रांतों में डेढ़ सौ से ज़्यादा सीटें दलितों के लिए आरक्षित किया जाए।
कांग्रेस और गांधी जी इस बात पर राजी हो जाते हैं और जो अठहत्तर सीटें Communal Award में देने की बात की गई थी, कांग्रेस और गांधी जी ने एक सौ सैंतालीस सीटें देने की बात की, आरक्षित करने की बात की। फिर 24 सितंबर 1932 में पूना समझौता हो जाता है दलितों और सवर्णों के बीच, और जो जो इसमें संशोधन हुए थे अंग्रेजी सरकार उसे Communal Award का संशोधन मांग के अपना लेती है। पूना समझौता का प्रभाव क्या पड़ा दलितों पे, अब चलिए थोड़ा इस पे बात कर लें। पूना समझौता के अंतर्गत जो पृथक निर्वाचन क्षेत्र छीन के दलितों से और आरक्षण दे दिया गया संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र में, इससे दलितों में एक दोहरी गुलामी की शुरुआत हुई, गुलामी राज की, चमचागिरी की शुरुआत हुई। जितने भी हिंदू सवर्ण संगठन थे वे अपने पार्टी से उन दलितों को टिकट दिलाने लगे जो दलितों की नेतृत्व न करके, दलितों के बारे में न सोच करके उनके हाथों की कठपुतली बन गए रहे और वही चुनाव जीतते गए। संयुक्त निर्वाचन प्रणाली ने दलितों के स्वतंत्र नेतृत्व को ही समाप्त कर दिया और इनके विकास के, इनके उत्थान के मार्ग को अवरुद्ध कर दिया। आप क्या सोचते हैं Communal Award और Poona Pact के बारे में? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ये भी ज़रूर बताइएगा कि क्या यदि Communal Award लागू हो गया होता तो क्या वास्तव में Dalit आज विकसित वर्ग के रूप में होते या नहीं। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग नॉलेज से भरे वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।